नीमच क्रशी उपंजमेंडी की लैसुन मंडी में हम मौझूद है और आज जो है आवक लगभग 15,000 बोरी की बताई जा रही है जो कल की अफेक्शा काफी लगभग 5,000 बोरी कम है लगभग और भाव की बात करें तो आज 13,000 प्लस वूटी में है जबकि 10,000 प्लस देशी में बताई जा रहे है न्यून्तम भाव देशी का करें तो वही 3000 प्लस है और यहां जो उटी की बात करें तो 4-5-6,000 के करीब है न्यून्तम में अब बात करें तो आज सुबह और अभी भी बारिश का मौसम हो रहा है बीच-बीच में बूंदा बांदी वही तो किसानों को थो लेक लिया कुछ लोग ऐसे थे इनके प्लास नहीं थे तो मामूली फसल घीली हुई है अभी किसानों की यही उम्मीद है कि जल्द से जल्द उनकी उपज की निलामी हो जाया ताकि बारिश की वज़ज से उनको आगे परिशानी नहों और इसी चिंता में कुछ लोग किसान बेटे हुए हैं वो भी अपनी उपज लेके आए हैं अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं कि कब तक उनकी उपज की निलामी होगी वाई सब क्या नाम है आपका लोकें सिंग तो दरबार कहां से आया आप मोडी माता जी क्या लेके आया है कुन सी वेराइटी की लस्टन है क वह अव्मीन दापको होसा आपको परशानी भी परेशानि जटार परिश ख्रिचेंटा gland अ और यह खरंटा लेकेन एक से और है कैंड़िन की मोडी स क्या हुआ कि शूपनाव करन ना जी करन तो अ आपको दिख्कत तो नहीं बारिश में तो पाल लाएथ है पाल लाए मोल लाए तो कितना मुनाफ़ा मिल सकता है खर्चा कितना हुआ था पहले दिए बताओ तो अभी कितना खर्चा एक लाग के करीब हो गया है और कितनी उपज है आपकी पंद्रा होड़ा बोरी लाया है तो थोड़ा मुनाफ़ा हो जाएगा हो जाएगा अब इसमें खर्चा तो लगबाग पचास से साड़ा रुपर बिखेगा अब यदि अच्छे दाम मिल जाते तो बहुत अच्छी बात है दाम तो अच्छे मिल देपर बेटक कहमें इस बार उत्पादन कम होगा उत्पादन बहुत कम हैं तो उत्पादन कम होने का कारण मोसम का है कुछ लोग भी बता रहा है रोग भी आया बहुत सारा सपेद मस्जी काली मस्जी आवेति इससे बेटक कम हुई क्या नाम है आपका गोपाल यह आप कहां से बोड़ी माताजी आप भी मोडी से सब एक ही काओं के सब एक ही काओं से आप भी आपकी कुन चीलेस से यह जीटू तो प्रक्रचा बेटा इसमें घर्चा तो बोट लग यहां उसमें चार-फान बार तो इस प्रे किया न और बी वाई की दवाई और का यह 10-12,000 अलग से लग जाए है क्या उम्मीद है कहां तक जाना चाहिए एक उम्मीद देते हैं या रातरी तो वकड़ी जावए उम्मीद तो यह है कि 10,000 तो जानी चाहिए मिनिमियम आज की रेट से तो आपको भी थोड़ा मुनाफ़ा हो जाएगा औ अभी जो वर्तमान में हैं डाउन चलेगे भाव काफी युदी बात करें आज से 20 दिन पहले की 20 दिन पहले जो भाव थे उसके आदे से भी कम हो गए अदे से भी कम हो गए लग लोगों के 3300 रूपर किलो तक भी की है तो अभी रोक सकते थे आप इसको और हमने पहली बार निकाली तो थोड़ी तो भी खर्चा भी निकालना पड़ाता हूं मजदूर का उनको क्या दे फिर पेसे अला को मिला के बेशना भी मजबूरी है तो यह तो छोटी मिक्स टाइप है ना मिक्स है कि अब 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 कर दो दाम वर्तमान में चल रहे हैं तो भी उनकी मजबूरी है कि उन्हें अपनी उपज बेशना पड़ रही है उसका मुक्यकारण देंदारी है मजबूरी का पैसा देना है और घर की भी आवशक्ताएं होती है उनको पूरा करना रहता है ऐसे में कम दाम होने के बावजूद भी किसान अपनी उपज बेशने को मजबूर है हाला कि जो दाम है नीमज मंडी में दूसरी मंडियों की अपेक्षा बैतर है जिसके चलते लोग बड़ी संख्या में यहां अपनी उपज लेकर आते हैं विजित राव महाटिक मार्केट टाइम्स नीमज